मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 11 जनवरी 2021 से 17 जनवरी 2021 तक का समय कैसा बीतेगा। इन सात दिनों में मीन राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय मां दुर्गे कमेंट कर दें।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। दोस्तों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। मित्रों, आने वाले सात दिनों में अगर आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, इस अवधि में आपको अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका पर शक करने से बचना होगा, क्योंकि अगर आप उन पर शक करते हो तो आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना होगा। मित्रों, आने वाले सात दिनों में अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। दोस्तों, आने वाले समय में अगर आप अपने घर परिवार में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से, अपने परिवार वालों से आपको वार्तालाप करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने घर वालों को अगर आप इग्नोर करते हैं तो आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। वैसे आप में से जो भी जातक व्यापार करते हैं, व्यवसाय करते हैं, तो आने वाले सात दिनों में आपके व्यापार के क्षेत्र में, आपके व्यवसाय के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले सात दिनों में आपके व्यापार के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले सात दिनों के दौरान किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा।
मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आने वाले सात दिनों में आपको शिव जी को, महादेव को पंच अमृत से स्नान कराना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हर हर महादेव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें और अपने आने वाले समय को बेहतर और शानदार बना सकें। धन्यवाद।